जै महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आसा करता हूँ, भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे दोस्तों, आज मैं आप लोगों को अंक सास्त्र से जुड़ा हुआ, अंकों से जुड़ा हुआ एक उपाय बताने जा रहा हूँ कै अंक जो है, वो किस तरह से आपके life में टर्निंग पॉिंट बन सकते हैं कीस तरह से आपकी life को वो एकदम से चैंज कर सकते हैं अभी तक आप जहां कहीं भी किसी भी काम के लिए जाते थे, वहां उस काम में यदि आपको नेरासा हात लगती थी आप अपने आपको उतनी अच्छे तरीके से प्रेजेंट नहीं कर पा रहे थे अपने आप अपनी बात को जिस तरह से आप चाते थे उतनी अच्छी तरह से यदि आप प्रस्तुत नहीं कर पा रहे थे तो अब मैं आपको उपाय बताऊंगा कि किस तरह से आप इन अंकों का उप्योग करें कि जिससे आपकी वाग छटा आपके बोलने की जो सकती है वो परिवर्तित हो जाएगी किस तरह से आपके काम बनेंगे क्यों कि आपने देखा होगा कि जब कोई व्यक्ति कुछ चीजों को बोलता है तो उसके जो सब्थ है उसमें ताकत होती है पावर होती है और यह जो पावर है यह जो ताकत ही जो सकती है यही उसका काम बनाती है अपने कई बड़े बड़े नेताओं को देखा होगा कि जब वो भासन देते हैं, प्रवचन करते हैं, कोई नेता, कई संत, तो लोग विमूड हो जाते हैं, उनको देखते रह जाते हैं तो ये जो उनकी वाक्षटा है, बोलने की जो उनकी ये जो सकती है, कुछ लोगों में by default कुदरती होती है, कुछ लोग इसको ट्रेनिंग ले करके विक्सित करते हैं, और कुछ लोग इस तरह से अंकों का उप्योग करके या अन्य, कितने ही ऐसे रीत हैं, जोती सासर में बता जिसका प्रयोक करके, इनसान इस तरह की क्रियाए करता है, कि जिससे यदि वो कहें पर भी जा करके, कितने ही लोगों के बीच में जा करके, जो कोई भी बात बोलता है, तो सारे ही लोग उसकी बात मानने को विवस हो जाते हैं, उस व्यक्ति की बात, वे लोगों को ऐसा उस सोच को नकार नहीं सकता है, इनकार नहीं सकता है और ऐसे में सामने वाले व्यक्ति के काम बनने लग जाते हैं। तो आज मैं आप लोगों को जो अंक दूँगा, इस अंकों के प्रभाव इतने हैं। मैं आपको अंकों के बारे में भी बता दूँगा, जानकारी दे दूँगा, किस अंक का क्या प्रभाव है, इससे क्या आपको benefit मिलेगा, किस तरह की आपकी skills develop होंगी और किस तरह से इन ग्रह से संबंदित लोग या इन ग्रह के दाइरे में आने वाले लोग स्वता ही आपकी बात सुनने लग जाएंगे और मानने लग जाएंगे, जब ज़्यादातर लोग आपकी बात सुनने लग जाएंगे, मानने लग जाएंगे तो automatically आपके काम बनने लग जाएंगे तो दोस्तों, मैं आपको बता दूँ, यदि आप हमारी चैनल में नए हैं तो हम इस चैनल के माद्यम से हमारे प्राचिन्दम गुरंथों में छूपवे कई ऐसे गूड राज से हैं जिसके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं तो यदि आप भी इसी तरह की जानकारी में रूची रखते हैं यदि अपने ज्यान को बढ़ाना चाहते हैं तो अभी हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो चलिए दोस्तों मैं बताता हूँ आपको वो अंके जिसके उपियोग से आप जैसा चाहते हैं उस तरह का काम हो जाएगा आपको पैसे टके काम का ज्वेवार हर जगा आपका बहुत अच्छी तरह से होने लग जाएगा तो जो सबसे पहला अंक आपको लिखना है वो साथ का अंक लिखना है साथ का अंक का मैं महत्व आपको बता दू कि साथ का अंक काफी लखी नंबर है साथ का अंक जिस व्यक्ति के साथ जुड़ जाता है उस व्यक्ति का अपने आप भला होने लग जाता है स्वते उसका लाब होने लग जाता है साथ अंक के व्यक्ति वाला नमबर वाला व्यक्ति जिस किसी व्यक्ति से मिलेगा अपने आप उसको लाब होने लग जाएगा ऐसा वेक्ति जिसका मुलंक साथ हो यदि वो आपका मित्र है और आप उसके साथ में कहीं जाते हैं तो आपको अपने आप जिस जगह उसे ले करके जाएंगे वहाँ आपको लाब होने लग जाएगा तो पहला जो अंक आपको लिखना है, वो साथ का लिखना है, साथ का अंक लिखने के बाद आपको पाँच का अंक लिखना है, पाँच का अंक है, बुद्ध का अंक है, युवा अंक है, जोसिला अंक है, उसाहित करने वाला है, कुसा अगर बुद्धी देता है, आपको वाण ये वैसी आपकी वानी बन जाएगी तो इसको सुन करके लोग अभी बूत हो जाएगे साथ ही साथ आपको कुसागर बुद्धी देगा जब आपकी बुद्धी एक्तम तिक्ष्ण होगी तब आपको समझ में आ जाएगा कि आप सामने वाले का दिमाग पढ़ लेंगे और आपको कब कैसा अपने आपको प्रस्तुत करना है ये आप समझ जाएंगे तो आपको लिखना है साथ फिर पांच इसके बाद आपको लिखना है दो का आंग जो दो का अंख है वो चंदर का अंख है चंदर जो है वो आपके मन का कारक है आपके मन पर उसी का सासन चलता है तो इससे क्या होगा आपका जो मन है जो ऐसे चंचल रहता है इस तरह से आपका मन चंचल नहीं रहेगा आपका मन ठहरा हुआ रहेगा और जब आपका मन स्थिर रहेगा, एक जगा पर रहेगा, तो आप जिन जिन लोगों से मिलेंगे, उन सब के मन को आप स्थिर कर देंगे, उनके मन विचलित नहीं हो पाएंगे, जैसे एक कुसागर घोडे सवार है, जिसको बहुत अच्छा से आता है घोडे चलाना, वो किसी भी घोडे पर अगर बेठेगा, तो उसको अपने इसाब से चला लेगा, तो इसी तरह से आप हर एक व्यक्ति के मन को समझ जाएंगे, और आप जैसा चाहेंगे, उतनी सांती से, उतनी धीरत से आप बात कर पाएंगे, और सामने वाला व्यक्ति आपके बातों की डेफ्ट म है, जो कि सूरिय का है, सूरिय का जो अंग है, वो आपको सेंटर में लेकर के आता है, क्योंकि सूरिय जो है, वो ग्रहों का राजा है, सेंटर में है, तो आपको सेंटर में लेकर के आएगा, तो आपने देखा होगा, कि हर चीज, घड़ी की सूरिय से लेकर के किसी भी चाहेंगे वैसा सामने वाले से अपना काम निकाल पाएंगे तो आपको जो अंक लिखने हैं वो हैं साथ, पांच, दो, एक ये अंक आपको लिख लेने हैं इन्हें आप लाल रंग से भी लिख सकते हैं और यदि चाहें तो इन अंकों के जो जो रंग हैं इनसे भी आप इनको लिख सकते हैं, वाइट प्लेन पेपर में लिखने हैं, इनको लिख करके आप अपनी जेप में, अपने पर्स में रखें, और इनका जो प्रभावे, इसे लगातार आप याद करते रहें, जहां कहीं भी किसी भी कारे के लिए जब भी जाते हैं, तो इन लिख को अपने घर से निकलने से पहले सीधी हतेली में ले करके ऐसे कुछ देड़ तक देखें, और इनका जो प्रभाव है, उसको महसूस करने की कोशिस करें, और इसके बाद अपने कारे में निकल जाएं, अब जहां कहीं भी किसी भी कारे में जाएंगे, वहां आपको आ अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजे विदा और आप लोग देखते रहें दिव प्रकास और अपने जीवन में लाबनवित होते रही है धन्यवाद